दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा अगर आप qiwa का पासवर्ड भूल गए हैं तो किस तरह से नया पासवर्ड बनाएंगे। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है और उसके बाद यहाँ सर्च बार में आपको लिखना है qiwa dot S A. फिर आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ देखिए ऊपर में थ्री लाइन का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ लॉगिन का एक ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ एक ऑप्शन है देखिए I forget my password, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और उसके बाद आपका जो भी इकामा नंबर होगा यहाँ डाल देना है। तो मैं अपना इकामा नंबर डाल देता हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं मैं अपना इकामा नंबर डाल दिया। उसके बाद सेंड वेरिफिकेशन लिंक का एक ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक वेरिफिकेशन लिंक भेजा जाएगा qiwa की तरफ से मैसेज में। यहाँ देख सकते हैं आ चुका है मैसेज। तो मैं बैक आ जाता हूँ और मैं मैसेज यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। यहाँ देख सकते हैं ये लिंक सेंड किया गया है qiwa की तरफ से। तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ से लिंक को कॉपी कर लेना है। फिर से आपको ब्राउज़र में जाना है, एक नए ब्राउज़र में। इस पर आपको क्लिक करके रखना है थोड़ी देर, उसके बाद पेस्ट कर देना। ठीक है, इसको आपको सर्च कर लेना है। वहाँ से डायरेक्ट ऑप्शन ओपन का था, वहाँ से ओपन भी कर सकते हैं। देखिए फिर इस तरह से कुछ आएगा, वेरिफिकेशन कोड सेंड किया जाएगा छः डिजिट का, वो यहाँ डाल देना है। तो जैसे ही वेरिफिकेशन कोड आता है मैं डाल दूँ। यहाँ देख सकते हैं वेरिफिकेशन कोड आ गया है eight four nine double two eight, eight four nine double two eight के। उसके बाद यहाँ से कंफर्म पर क्लिक कर देना है। फिर आपको नया पासवर्ड बनाना है जिसमें ये कुछ आपका बड़ा लेटर भी होना चाहिए, छोटा लेटर, कुछ नंबर और स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए मैं स्क्रीन पर आपको शो कर दूंगा। तो यहाँ देख सकते हैं मैं पासवर्ड डाल दिया। उसके बाद आपको सेव न्यू पासवर्ड पर आपको क्लिक कर देना है। तो हमारा पासवर्ड क्रिएट हो चुका है। तो फिर से मैं अपना इकामा नंबर और नया पासवर्ड जो अभी बनाया हूँ डालकर लॉगिन करके चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं मैं जो अभी नया पासवर्ड बनाया हूँ वो डाल दिया। उसके बाद लॉगिन का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देना है। फिर से वेरिफिकेशन कोड आएगा double one two six, confirm. तो यहाँ देख सकते हैं मेरा qiwa सक्सेसफुली ओपन हो चुका है, यानी कि जो मैं पासवर्ड अभी बनाया वो पासवर्ड सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। तो इसी तरह से qiwa का पासवर्ड चेंज करेंगे। I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कर देना। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दें। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.